आज इस वीडियो में हम बात करेंगे अटल बिहारी वाजपेयी मेडिकल यूनिवर्सिटी उत्तर प्रदेश के बारे में। जैसा कि आप सभी को पता था कि अटल बिहारी वाजपेयी उत्तर प्रदेश की जो है आपका एडमिट कार्ड आना था और उसकी डेट भी एक्सटेंड हो चुकी थी, जैसा कि आपको बताया गया था वीडियोस में। तो आज हम बात करेंगे उसी के बारे में कि एडमिट कार्ड जो आना था वो अभी तक आया है या नहीं और कैसे हम अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो साथ ही वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा, इम्पॉर्टेंट न्यूज़ है सभी Atal Bihari Vajpayee medical university paramedical students के लिए। तो वीडियो में आगे बने रहिएगा। तो सबसे पहले हमें क्या करना है कि गूगल क्रोम पे हमें A B V M U U P, ठीक है, ये हमें सर्च करना है। जैसे ही हम इसको सर्च करेंगे हमारे सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस नज़र आएगा। उसके बाद हमें ये राइट साइड में दिख रहा होगा आपको online application post basic BSc nursing, MSc nursing, paramedical batch 2022-23, ठीक है। जो भी आपका BSc nursing, MSc nursing, paramedical batches के लिए 2022-23 का एडमिशन होना है उसके रिगार्डिंग। तो उसके बाद हम इस पर क्लिक करेंगे। जैसे ही हम इस पर क्लिक करते हैं हमारे सामने कुछ इस प्रकार से इंटरफेस नज़र आता है। हम लास्ट में इसको देखेंगे, आप देख सकते हैं यहाँ पे कि कंबाइंड पैरामेडिकल बैचलर कोर्सेज 2022, ठीक है, जो भी आपके पैरामेडिकल बैचलर कोर्सेज हैं उसके बारे में। तो यहाँ पे जैसे ही आप देख सकते हैं सामने की क्लिक here to apply लिख के आ रहा है, तो इस पर हमें क्लिक करना है। जैसे ही हम उस पर क्लिक करेंगे हमारे सामने कुछ ऐसा अच्छा सा इंटरफेस नज़र आएगा, आप देख सकते हैं। तो आप सभी को जैसा कि अवगत कराया गया था इससे पहले कि एडमिट कार्ड आपका अवेलेबल हो जाएगा थर्टी अगस्त को, ठीक है। थर्टी अगस्त को आपका एडमिट कार्ड अवेलेबल होने वाला था, बट कुछ ऑफिशियल उनकी प्रॉब्लम्स की वजह से उन्होंने डेट को एक्सटेंड कर दिया और यहाँ पे डेट एक्सटेंड भी लिख के आ रहा है, ठीक है। तो डेट एक्सटेंड होने के बाद आपका फर्स्ट सितंबर हो गया था 2022। फर्स्ट सितंबर 2022 होने के बाद क्या हुआ, माफ़ी चाहता, इसके बाद क्या हुआ कि आपका फर्स्ट सितंबर हो गया। फर्स्ट सितंबर के बाद आज जो डेट है वो आपकी है टू सितंबर, ठीक है, सेकंड से ऑफ सितंबर है आज, और आज आपका एडमिट कार्ड रिलीज़ हो गया है। साथियों ये आपकी खुशखबरी की बात है कि आपका एडमिट कार्ड रिलीज़ हो गया। कैसे हम अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं उसका प्रोसेस पूरा इस वीडियो में बताएंगे, लास्ट तक वीडियो में बने रहिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा, अपने अदर फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करिएगा। सो साथियों, हम बात कर रहे थे एडमिट कार्ड के बारे में कि कैसे हम एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं अपना। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे स्क्रीन पे यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है click here to download admit card, ठीक है। तो यहाँ पे हमें राइट साइड ऊपर के कॉर्नर पे आप देख सकते हैं लिखा हुआ है, तो इस पे हमें क्लिक करना है। जैसे ही हम इस पे क्लिक करते हैं हमारे सामने कुछ इस प्रकार से इंटरफेस नज़र आता है, ठीक है। आप देख सकते हैं सिंपली ईमेल आईडी पासवर्ड मांगा जा रहा है आपका। तो ये ईमेल आईडी और पासवर्ड जो आपने लॉगिन किया था जब आपने अपना फॉर्म भरा था तो वहाँ पे ईमेल आईडी और पासवर्ड जो भी आपने डाला था वो इस पर क्लिक करके ईमेल आईडी आपको इस यहाँ पे फिल कर देना है। उसके बाद से जो भी आपने पासवर्ड डाला था वो पासवर्ड आपको यहाँ पे फिल करना है। इसको फिल करने के बाद आपको लॉगिन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप लॉगिन पे क्लिक करते हैं आपके सामने आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा और आप उसको रीड कर सकते हैं और देख सकते हैं अपना एग्जामिनेशन सेंटर और सारी डिटेल्स अपनी मैच करा सकते हैं, ठीक है। तो साथियों, एक इंपॉर्टेंट वीडियो थी जिसको आपको बताना था कि आपका जो एडमिट कार्ड है वो आ चुका है और आप कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो साथियों, जितने भी अटल बिहारी वाजपेयी मेडिकल यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स हैं वो सभी चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि सबसे पहले नोटिफिकेशन और इम्पॉर्टेंट न्यूज़ आप तक पहुंचे इसके लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, ठीक है। तो साथियों, वीडियो अगर पसंद आई हो तो ज़रूर से लाइक करिएगा और अपने अदर फ्रेंड के साथ शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Thank you.